दोस्तों जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। दोस्तों कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि आप सब जो हैं सुरक्षित हैं और baba ke pyare प्यारे भक्तों पर बाबा की असीम कृपा बनी हुई है। तो दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि सावन मास चल रहा है और शंकर भगवान के आप जो है उपाय करना चाहते हो तो हमने वीडियो बना रखी है शंकर भगवान के। अगर आपकी शादी में देरी हो रही है, आप अपनी शादी करना चाहते हो, अगर आप और भी कोई वीडियो चाहते हो जैसे कि Shivratri आने वाली है उसके लिए अगर आपको कार्यक्रम की कोई वीडियो चाहिए होगी तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो है वो वही है कि महिलाएँ, बहुत सारे लोगों का ना ये कमेंट भी था और व्हाट्सएप पे भी मैसेज था, कुछ ने कॉल करके भी पूछा क्या महिलाएं जो है हनुमान जी की पूजा नहीं कर सकती हैं, तो अगर करनी है तो किस तरह से करनी है, क्या विधि विधान होते हैं, वो सारी बातें आपको इस वीडियो में पता चलने वाली हैं। तो दोस्तों अंत तक बने रहें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर करें। जैसा कि आप सबको मैं हर रोज़ बोलती हूँ तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र शक्तियाँ आपके परिवार के ऊपर कृपा बरसाए रखें। जैसे कि हर बार आपके परिवार के लिए मांगता हूँ, वैसे इस बार भी आपके परिवार के लिए मांगता हूँ कि बाबा हर कष्टों से आपको मुक्त करें और दूर करें। आज का जो इनका विषय है कि क्या किसी व्यक्ति को हनुमान, महिलाओं को क्या हनुमान जी की पूजा नहीं करनी चाहिए?
नहीं, महिलाओं को, हाँ जी,
पहला नंबर तो ये बात है कि हनुमान जी की पूजा महिलाओं को क्यों नहीं करनी चाहिए, ये आप इस पे क्वेश्चन मार्क लगा के तनिक सोच के देखिए क्यों नहीं करनी चाहिए। ये नहीं कि क्या हनुमान जी ब्रह्मचारी हैं इसीलिए, या लेडीज को लेडीज प्रॉब्लम होती है क्या इसीलिए। तो भैया देखिए, जो कार्य होता है ये सब भगवान के हाथ में है। सब भगवान ने विधिवत नियम के अनुसार सभी को इस प्रकार का कार्य दिया है। और बालाजी महाराज कभी भी हनुमान जी ये नहीं कहते कि कोई भी लेडीज आए और मेरी पूजा ना करे। ये जरूर है कि हनुमान जी ब्रह्मचारी हैं और लेकिन ये नहीं है कि लेडीज को उन्होंने ठुकरा दिया है कि लेडीज मेरी पूजा ना करें। जितने भी कोई भी व्यक्ति अगर आपको इस प्रकार की कामना या इस प्रकार की बातें आपको कहता है तो वो गलत कह रहा है। ऐसा कहीं भी नहीं है कि हनुमान जी की पूजा स्त्री को नहीं करनी चाहिए। हाँ, कुछ नियम हैं, उन नियमों को मर्यादा में रखकर आप हनुमान जी की पूजा कर सकते हो। वो नियम क्या है वो मैं आपको विधि के हिसाब से पूर्ण आपको बताऊंगा कि हाँ भाई स्टेप बाय स्टेप किस प्रकार से आपको अपने श्री बालाजी महाराज की पूजा करनी चाहिए। एक क्वेश्चन आपका ये भी है, हो सकता है इसके अंदर, क्या हनुमान जी स्त्रियों के इष्ट देव नहीं हो सकते?
हाँ हाँ ये भी।
क्यों नहीं हो सकते? हो सकते हैं। क्या बाबा शंकर भगवान के ग्यारहवें रुद्र अवतार हैं तो उन्होंने क्या विवाह नहीं किया? उन अब शंकर भगवान के कई अवतार हैं, कोई अवतार ब्रह्मचारी का है तो कोई अवतार किस रूप में लिया गया है, और कोई अवतार जगत के कल्याण हेतु लिया है, जिसमें उन्होंने स्वयं अपने आप को ब्रह्मचारी और प्रभु की भक्ति दिखाई है। हनुमान जी से हमें किस प्रकार की शिक्षा मिलती है, आप सोच के देखिए कि उन्होंने क्या किया। हर भक्त की वो रक्षा करते हैं, हर स्त्री हो या पुरुष हो, वो ये नहीं कहते कि मैं इनकी रक्षा नहीं करूंगा।
नहीं।
क्या माता सीता के उन्होंने कष्ट नहीं हरे? इसीलिए तो उन्हें सीता शोक विनाशक भी कहा गया है। उन्होंने माता सीता का जो शोक है, जब वो हर वक्त दुख में थी तो उन्होंने कष्ट हरा।
दुख में थी।
उस कष्ट के बाद माता ने उन्हें अजर अमर का वरदान दिया। तो इसी प्रकार मैं आपको बताता हूं कि आपको अगर हनुमान जी की आप पूजा कर रहे हो, अगर चाहते हो पूजा करना, और कोई व्यक्ति अगर आपको रोकता है तो आपने रुकना नहीं है। हम तनिक भी इस बात पे उसकी विश्वास नहीं करते कि हनुमान जी की पूजा नहीं करनी चाहिए। हनुमान जी की पूजा करो, लेकिन उसके नियम बनाकर। जैसा कि आपको हनुमान जी को अगर पूजना है तो कोई भी स्त्री हनुमान जी को अपना भ्राता बना सकती है, अपना बड़े भाई का दर्जा दे सकती है। और अगर कोई भी औरत उसको पूजती है, उनको पूजती है, तो जैसे कि ये लोग कॉल करते हैं इस वक्त, तो ये बड़ी डिस्टरबेंस होती है बहुत ही ज़्यादा, इनको उल्टा कर दीजिए फ़ोन को।
मुझे तो
तो टाइम सीमा के हिसाब से फ़ोन नहीं करते लोग। ये हमने बहुत बार लोगों को कहा है, हर वीडियो में हम बोलते हैं,
हर वीडियो में भी हम बोलते हैं मोस्टली, और हमारा ना नंबर जहाँ से आप लेते हो वहाँ पे भाई टाइम भी जरूर देखिए।
वहाँ पर टाइम सीमा दे रखी है, क्योंकि हमें भी आपको अगर बात ज्ञान की देनी है तो इसके लिए माइंड की तरफ हमारा होना चाहिए। तो उसी प्रकार से मैं आपको क्या बता रहा था कि हनुमान जी को बड़ा भाई, बड़े भाई के रूप में आप मान सकते हो। हनुमान जी को आप अपना पुत्र, श्री बालाजी महाराज को अपना पुत्र के रूप में भी आप स्त्रियां मान सकती हैं। और कोई अगर आप पिता के रूप में कोई बच्ची है, उसका पिता नहीं है संसार में और वो दुखों का पहाड़ उसके ऊपर टूट रहा है, तो उस दुख के समय में अपना पिता याद आता है, तो उस दुख के समय में आप हनुमान जी को किसी की पास ना जाइए।
पिता के रूप में भी।
अगर आप हनुमान जी को अंदर से आपके अंदर भाव है, उनके प्रति भक्ति जागृत हो रही है, तो आप अपने पिता के दर्जे के हिसाब से उन्हें मानिए। अब क्या नियम रखने हैं? अगर आप हनुमान जी के ऊपर चोला, अगर स्त्री सोचते क्या स्त्री चोला नहीं चढ़ा सकती, उस स्त्री उसके लिए भी हम मैं आपको बता रहा हूं कि वो किस प्रकार से चोला चढ़ा सकती है।
उसके लिए भी
इसी वीडियो में मैं लेडीज के बारे में सब बता दूंगा इसी वीडियो में, क्योंकि ये जो आ, तो की क्या है, तो आप हनुमान जी के ऊपर चोला अगर चढ़ाना है तो आप हनुमान जी के ऊपर जो चोला चढ़ाना है उसके लिए आप संकल्प लोगी पहले कि जब हनुमान जी को आप अपना इष्ट देव धारण करोगी, या आप अपना भ्राता धारण करोगी, या अपना गुरुदेव धारण करोगी, या अपना पिता धारण करोगी कि हे बाबा मैं चोला चढ़ाऊंगी, लेकिन अगर कोई लड़की है तो अपने भाई के अनुसार चढ़वा सकती है, अगर कोई माँ है तो अपने पुत्र या अपने पति के अनुसार चढ़ा सकती है, अगर कोई भी लेडीज है और जो कि मान लो विधवा है और उस उनके पति नहीं है, तो वो अपने पुत्र के माध्यम से हनुमान जी के को चोला चढ़वा सकती हैं।
अच्छा। हाँ, व्रत भी पूछा था मेरे से कि व्रतों का भी।
उन्हें आपका चोला स्वीकार होगा। भगत सिर्फ भाव के, भगवान सिर्फ भाव के भूखे हैं, उन्हें ना धन चाहिए ना किसी भी प्रकार का, सिर्फ आपकी श्रद्धा चाहिए। वो आपके अंदर की, क्योंकि कहते हैं ना कि जो माता और पिता, क्योंकि हनुमान जी को अगर आप माता और पिता दोनों का दर्जा दे देते हो तो आपके, क्योंकि माँ आपके अंदर की इंटरनल वॉइस और पिता एक्सटर्नल वॉइस, मान लो बाहर की आवाज, बाहर की दुख और से आपकी तकलीफों से पिता आपकी रक्षा करते हैं और माता आपके अंदर की हर प्रकार के घर के अंदर की देख रेख, खाना पीना उस प्रकार से। तो आप दोनों प्रकार के, जिनके माता पिता नहीं है तो वो दोनों प्रकार का भी दर्जा हनुमान जी को दे सकते हैं। तो ये एक रिश्ता मैंने आपको बताया है कि किस रिश्ते से आपको हनुमान जी से हनुमान जी को पूजना है। अब मैं आपको बताता हूं कि अगर आपको पूजा करनी है तो पूजा में कई बार जैसे कि आपको मेंस्ट्रुअल पीरियड के समय जो लेडीज की जो कार्य है उसके समय आप हनुमान जी को स्पर्श नहीं कर सकते।
उस समय आप एक मर्यादा में रहकर कार्य कीजिए। अगर कोई लेडीज हनुमान जी की साधना कर रही है तो वो 21 दिनों की साधना होती है। लेडीज की भक्ति से हनुमान जी जल्दी प्रसन्न होते हैं, पुरुष की भक्ति से लेट प्रसन्न होते हैं। कहते हैं लेडीज के अंदर कष्ट झेलने की भी बहुत ज्यादा ताकत होती है और जब वो अपनी पर आती है तो उसको दुर्गा बनने में भी समय नहीं लगता, माँ काली बनने में भी समय नहीं लगता। जब तक बर्दाश्त है, जब तक बर्दाश्त है, जब बर्दाश्त से बाहर है तो सब खराब है। तो इसी प्रकार से क्या है कि जब आ, आप इस प्रकार, क्योंकि वो अंदर से बहुत मजबूत होती है और जल्दी, क्योंकि वो किसी भी कार्य को जल्दी मानती है, भूत प्रेत पिशाच इन चीजों को भी वो जल्दी समझती है। अपने घर के ऊपर कोई विपता आ जाए तो लेडीज सबसे पहले कहती है कि शायद हमारे घर के अंदर कोई ना कोई गलत कार्य हो रहा है। पुरुष इस बात को नहीं समझेंगे, लेकिन लेडीज सबसे पहले समझ जाएगी, क्योंकि वो हमारे घर की गृहिणी है। उसको फिर वो अपने घर के देखती है कि मैंने पूजा पाठ इस प्रकार का कार्य करना है ताकि मेरे पति और मेरे बच्चे पर किसी भी प्रकार का कष्ट ना आए। तो इसीलिए हर लेडीज के ऊपर हनुमान जी की कृपा जल्दी होती है। और ये कभी भी मत सोचना कि हनुमान जी को हम, कई लोगों के ऐसे तुच्चे क्वेश्चन हमारे पास आए हैं हमारे को, क्योंकि मैं ये मानता हूँ कि सबसे पहले तो अपने ही खुद के दिमाग से देखिए सोचकर कि क्या हनुमान जी को, क्या वो देव की स्त्री पूजा ही ना करे, ये तो गलत है ना। किसी, किसने ऐसा मार्गदर्शन दिया, किसने ऐसा कार्य किया? हाँ, कुछ लेडीज के नियम है, लेकिन हनुमान जी की माता अंजना ही है, ऐसा कोई ये तो नहीं है कि उन्होंने जन्म नहीं लिया। बेशक शंकर भगवान के ग्यारहवें रुद्र अवतार है वो, लेकिन माता के अंजना के गर्भ से ही उत्पन्न हुए हैं ना।
गर्भ से ही
तो इसी प्रकार से आप सोच के देखिए कि अगर कोई व्यक्ति आपको इस प्रकार की पूजा करने से रोकता है तो वो गलत है। आप अपने नियम और दायरा, जब आप हनुमान जी की पूजा का संकल्प लो तो संकल्प सबसे पहले लेना चाहिए। अक्षत लेकर, दक्षिणा लेकर आपने अपने पुत्र के साथ, मान लो कोई व्यक्ति है तो उसके साथ जैसे ऐसे कर कर संकल्प ले सकते हो और संकल्प को आपने मान लो जल के लोटे में छोड़ देना है कि हे हनुमान जी महाराज, मैं 21 दिन की, मैं 11 दिन की सुंदरकांड की या इस प्रकार की पूजा का मैं बार अपने ऊपर ले रही हूँ।
छोड़ भार अपने पुत्र के साथ।
और अगर कोई भी लेडीज हनुमान जी का व्रत रखती हैं तो 21 दिन तक ही व्रत रखा जाता है।
हाँ, ये सवाल था बहुत।
अपनी जो सीमा होती है लेडीज की, जो मेंस्ट्रुअल लेडीज प्रॉब्लम जो मेंस्ट्रुअल पीरियड होता है, उसको देखते हुए उसी समय से आप 21 दिन की मर्यादा के साथ साथ देखकर आप, लेकिन उसमें भी कई दुष्ट संकट इस प्रकार के कार्य करते हैं, रोक देते हैं, तो उसमें भी आप या अपने पति के साथ या अपने बच्चे के साथ,
प्रॉब्लम लेडीज अपनी लड़की के साथ भी ले सकते हैं।
हाँ अपनी लड़की के साथ भी ले सकते हैं संकल्प, क्योंकि और इस प्रकार का संकल्प ले सकते हैं कि अगर किसी दौरान हम कारणवश, वैसे तो प्रभु के प्रति अगर गुरु भक्ति होएगी आपकी तो कभी भी ऐसा कार्य उत्पन्न नहीं होगा, लेकिन कई बारी कुछ ऐसी संकट की प्रॉब्लम होती है घर में, वो इस प्रकार के कार्य कर देते हैं, हस्तक्षेप करते हैं ताकि आप अंदर से अपनी भक्ति को जागृत ना कर पाएं।
कारणवश अड़चन नहीं आती।
तो इसी प्रकार से आप संकल्प लेकर ये प्रकार का कार्य कर सकते हैं। उस संकल्प में आपने ये कहना है कि हे बालाजी महाराज, मैं आपके ग्यारह दिन के व्रत रख रही हूँ, इक्कीस दिन के व्रत रख रही हूँ, और
नहीं, जैसे मंगलवार का अगर व्रत रखना हो किसी ने तो वो कैसे करे?
हाँ वो उस पर तो हम स्पेशल वीडियो बनाएंगे।
अच्छा।
मंगलवार के व्रत के ऊपर अगर आप चाहते हो कि वीडियो बननी चाहिए तो आप जय श्री राम लिख दीजिए पांच बार, सात बार, और कमेंट में मंगलवार के व्रत पे भी अगर आप चाहते हो, अगर कहीं ना कहीं इक्कीस कमेंट से ज़्यादा हो गए इस पे, तो हम उस पर ज़रूर आपकी वीडियो बनाएंगे कि हम मंगलवार के व्रत आपको किस प्रकार से करने चाहिए।
हाँ, तो उसके लिए कमेंट कर रहे हैं आप। नहीं, और कमेंट में भी लिख दे कि मंगलवार के व्रत की भी बता दे।
तो मैंने ये कुछ नियम बताए हैं आपको, स्त्रियां जो भी जिनका सवाल था, मेरे ख्याल क्लियर हो गया होगा कि जहाँ तक तो मैंने मान लो बता बताने की पूरी कोशिश की है।
हम्म।
और कई बारी कोई भी ऐसा कार्य होता है तो आप अपने बच्चे के साथ संकल्प लीजिए, अपने पति के साथ संकल्प लीजिए, अपने लड़की के साथ भी आप ले सकते हो, इसमें कोई ऐसा कार्य नहीं है कि आप नहीं ले सकते। संकल्प लेने के बाद आपको इस प्रकार का कार्य करना चाहिए कि हे बाबा, मैं ये संकल्प ले रही हूँ और इस प्रकार से मैं आपके पूजा कर रही हूँ।
अपनी पूजा।
हाँ, और वैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि लेडीज को इक्कीस दिन के व्रत रखने चाहिए। मेहंदीपुर से एक लेडीज ने जैसे मेरे से सवाल किया था कि मैं इकतालीस दिन के व्रत रख रही हूँ, तो मैं बोला नहीं उनको, क्योंकि उन्होंने मेरे से इस बात की क्वेश्चन पे मान लो सवाल नहीं उठाया। तो मैं आपको बता रहा हूँ, वैसे इक्कीस दिन की मर्यादा में रहकर आपका कार्य कीजिए, या फिर कोई अगर पति साथ में है तो पति उन पाँच दिनों के अंदर उनका भार उठाए, बीच में इस संकल्प लेकर फिर इकतालीस दिन के बाद हो सकती है। लेकिन लेडीज से इक्कीस दिन में भी हनुमान जी महाराज प्रसन्न हो जाते हैं। तो दोस्तों, भक्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए।
और आज का सवाल भी बता दीजिए।
और आज का <laughs>
कल का कल की वीडियो में हम भूल गए थे तो बहुत सारे लोगों ने बोला था कि आज का सवाल रह गया आपका।
आज का आज का सवाल ये है, हनुमान जी के गुरु कौन है?
<laughs>
हनुमान जी के गुरु कौन है और आप बताइए, अगर आप सही बताते हो तो बहुत मज़ा आएगा। यूट्यूब पे सर्च मत करना कहीं भी, हनुमान जी के गुरु कौन है आप ये जरूर बताइए। जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज।
जय श्री बालाजी।